तो यहाँ पर जो अभी ये पेनिनसुलर प्लेटू है, ओके, इसे तो हम यहाँ पर नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टडी करेंगे, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर कुछ हिल्स को यहाँ पर देख लेते हैं। ओके, पेनिनसुलर प्लेटू का ही पार्ट है ये कार्बी एंगलोंग प्लेटू। तो अभी हम यहाँ पर इस, जो पे, हमारा जो पेनिनसुलर पार्ट है वहाँ पर जितने भी हिल्स है या फिर माउंटेन्स है उनको यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। ओके, थोड़ा सा लंबा हो सकता है ये लेक्चर क्योंकि बहुत सारे हिल्स है और बस हम उनके बारे में थोड़ी ब्रीफ में जानकारी लेंगे, क्योंकि बाद में जब फिजिकल मैप ऑफ इंडिया हम डिटेल में स्टडी करेंगे तो <clears throat> वहाँ पर हम उनके एग्जैक्ट लोकेशंस तो वैसे भी देखने वाले। ओके, तो यहाँ पर अप्रोक्सीमेट लोकेशन के साथ हम देखेंगे। जैसे कि ये हमारा जो दिल्ली का एरिया है, ओके, दिल्ली से लेके यहाँ पर गुजरात की बाउंड्री तक हमें यहाँ पर जो माउंट आबू या फिर गुरु शिखर जो है, तो यहाँ तक हमें जो हिल्स दिखाई दे रहे हैं, ओके, जो माउंटेन रेंज दिखाई दे रही है उसका नाम क्या है, Aravali range. ओके, ये Aravali range है, यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है। अब ये Aravali range <clears throat> जो है वो एक रेसिडुअल माउंटेन है। ओके, उसको हम रेलिक्ट माउंटेन्स भी कहते हैं कि वही पहले माउंटेन थे और उनका इरोजन होते होते वो अभी यहाँ पर ये बचे हुए माउंटेन है। Okay, it is one of the most oldest fold mountain भी है। ओके, विश्व के old oldest fold fold mountains में, में से एक माउंटेन है ये। ओके, इसीलिए इसको रेलिक्ट माउंटेन्स या फिर रेसिडुअल माउंटेन्स भी कहते हैं। ओके, नॉर्थ ईस्ट से लेके साउथ वेस्ट तक यहाँ पर इनका एक्सटेंशन हमें यहाँ पर दिखाई देता है। उसके बाद इसके, इस माउंटेन के वेस्ट साइड में हमें यहाँ पर डेजर्ट दिखाई देता है। ओके, ये जो सेमी डेजर्ट रीजन हमें यहाँ पर दिखाई देता है राजस्थान का। ओके, और उसके ईस्टर्न साइड में हमें यहाँ पर उदयपुर, जयपुर का यहाँ पर फर्टाइल प्लेन भी दिखाई देता है। अब दूसरी चीज़ ये है कि <clears throat> किसी एक ज़माने में it is जैसे कि हमने कहा कि विश्व के सबसे ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन्स में से एक है ये, ओके, Aravali range. तो किसी ज़माने में मतलब बहुत पहले यहाँ पर इसकी जो हाइट थी Aravali range की, ये हिमालय से भी ज़्यादा थी। ओके, इसलिए इसको ध्यान में रखना है। बहुत सारे मिनरल रिच एरिया है ये। Archean and pre Cambrian rocks यहाँ पर पाए जाते हैं। Archean and pre Cambrian rocks, rocks के बारे में भी हम एक लेक्चर बनाने वाले, ओके, इंडिया में जो पाए जाते हैं उनके बारे में। और यहाँ का जो हाईएस्ट पीक है उसका नाम है गुरु शिखर। ओके, यहाँ पर है वो गुरु शिखर, यहाँ पर है। यहाँ पर जो माउंट आबू, यहाँ पर जो हिल्स है, ओके, तो ये हिल्स का यहाँ पर एक्चुअली ये गुरु शिखर हाईएस्ट पीक है। ओके, और लेकिन ये माउंट आबू भी Aravali range का ही पार्ट है। ओके, तो उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे जो सेकेंड यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज है उसका नाम है Vindhyan range. ओके, ये Vindhyan range हमें यहाँ पर राजपीपला हिल्स से लेके आगे यहाँ पर मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश की बाउंड्री तक हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं। ओके, तो यहाँ पर Vindhyan range जो है, Vindhyan range कौन सी है, जैसे कि Aravali range तो यहाँ पर फोल्ड माउंटेन्स थे, तो उसी तरीके से Vindhyan range जो है ये ब्लॉक माउंटेन का पार्ट है। ओके, ब्लॉक माउंटेन का एग्जाम्पल है, ये ब्लॉक माउंटेन है and it separates North India from the South India, इसे ध्यान में रखना है। Vindhyan range जो है वो मैक्सिमम यहाँ पर, अ, सैंडस्टोन, शेल्स एंड क्वार्ट्जाइट से बनी हुई है। ओके, इसके वेस्टर्न पार्ट यहाँ पर जो है वो बेसाल्ट से बना है। ओके, इसका जो वेस्टर्न पार्ट है तो ये यहाँ पर इस एरिया में बेसाल्ट से बना है, यहाँ पर डेक्कन प्लेटू के नज़दीक वो आ जाता है। ओके, उसके बाद यहाँ पर जो रिफ्ट वैली है वहाँ से जो रिवर बहती है उसका नाम क्या है, वो नर्मदा रिवर यहाँ पर बहती है। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं सातपुड़ा, ये जो, ये जो एरिया है, ओके, यहाँ से ये नर्मदा रिवर बहती है और उसके बाद Satpura range के नीचे से हमें यहाँ पर तापी रिवर बहते हुए दिखाई देती है। Okay, it work as a natural watershed between the north and the south area. Okay, यहाँ पर ऊपर की जो रिवर एंड नीचे वाली रिवर जो है नॉर्थ इंडियन साउथ इंडिया के बीच में यहाँ पर एज ए नेचुरल वाटरशेड का यहाँ पर ये <clears throat> Vindhyan range काम करता है। तो उसके बाद यहाँ पर जो <clears throat> वही यहाँ पर जो रिफ्ट वैली है वहाँ से नर्मदा रिवर बहती है। ओके, वही चीज़ यहाँ पर लिखी है मैंने। उसके बाद यहाँ पर हम जब देखेंगे Vindhyan range को ही अगर हम एक्सटेंड करते गए, ओके, आगे की तरफ, तो यहाँ पर हमें मध्य प्रदेश में ही आगे यहाँ पर Kaimur range दिखाई देती है। ओके, तो Kaimur range यहाँ पर ध्यान में रखना है। Kaimur range यहाँ पर, अ, हमें, अ, छत्तीसगढ़ एंड मध्य प्रदेश का जो ऊपरी हिस्सा है एक दूसरे के साथ लग के यहाँ पर, वहाँ पर हमें ये रेंज दिखाई देती है और it is considered as a, okay, यहाँ पर सोन रिवर इंपॉर्टेंट है, सोन रिवर यहाँ से बहती है। Okay, escarpment of the rift valley जो है वहाँ से हमें यहाँ पर सोन रिवर बहते हुए दिखाई देती है। ओके, Kaimur range से। उसके बाद जब Vindhyan range को अगर हम यहाँ पर देख रहे हैं तो उसी को जब हम पीछे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर बैक लिंकेज करते समय यहाँ पर गुजरात में हमें एक हिल्स दिखाई देंगे, उनका नाम है राजपिपला हिल्स। ओके, इसे ध्यान में रखना है क्योंकि राजपिपला हिल्स से ही हमें आगे यहाँ पर Satpura range का भी एक्सटेंशन होते हुए दिखाई देगा, राइट। तो यहाँ पर ये तो Vindhyan range हो गई और Vindhyan range के ही नीचे हमें एक और एक इम्पोर्टेंट यहाँ पर माउंटेन रेंज दिखाई देती है जिसका नाम है Satpura range. ओके, ये Satpura range है। अब Satpura range जो है, Satpura range की खासियत क्या है कि Satpura range यहाँ पर ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में एक्सटेंड होती है। उसके बाद यहाँ पर ये Narmada river and Tapi river, इन दोनों के बीच में हमें यहाँ पर Satpura range दिखाई देती है। ओके, Satpura range कहाँ से शुरू होती है, तो Satpura range यहाँ पर ये राजपिपला हिल्स जो है यहाँ से शुरू होती है। ओके, और यहाँ पर Maikal range <clears throat> तक हमें यहाँ पर ये दिखाई देती है। ओके, और उसके बीच में कुछ छोटी छोटी जैसे महादेव हिल्स दिखाई देती है। तो Satpura range है एक्चुअल में यहाँ से शुरू होती है और फिर ऐसे महादेव हिल्स से होते हुए यहाँ पर ये Maikal range तक जाती है। ओके, ये Maikal range तक हमें Satpura range दिखाई देती है।
तो उसके बाद <clears throat> यहाँ पर Satpura range में जो महादेव हिल्स है, महादेव हिल्स जैसे कि हमने देखा राजपीपला हिल्स पता चल गया हमें। उसके बाद यहाँ पर सातपुरा हिल्स के, राजपीपला हिल्स के बाद महाराष्ट्र के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको ऊपरी तरफ नंदुरबार रीजन के नज़दीक यहाँ पर आसीरगढ़ हिल्स दिखेंगे। ओके, नंदुरबार धुले जो एरिया है यहाँ पर आसीरगढ़ हिल्स है। और उसके बाद यहाँ पर Satpura range में हमें यहाँ पर आगे जाते समय और एक गाविलगढ़ हिल्स भी दिखाई देंगे। ओके, ये गाविलगढ़ हिल्स भी यहाँ पर महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश के बॉर्डर के ऊपर आपको दिखाई देंगे। फिर से एक बार गाविलगढ़ हिल्स, आसीरगढ़ हिल्स, ये दोनों ध्यान में रखना है। उसके बाद मध्य प्रदेश में आपको महादेव हिल्स देखेंगे, Vindhyan range के, सॉरी Satpura range के इसमें ही। ओके, तो यहाँ का जो हाईएस्ट पीक है महादेव हिल्स का, वहाँ का जो इंपॉर्टेंट पीक है उसका नाम है धूपगढ़। ओके, ये धूपगढ़ यहाँ पर है। और इसी को आगे चलते एक्सटेंड होते हुए हमें यहाँ पर Maikal range दिखाई देगी। ओके, और Maikal range का सबसे इंपॉर्टेंट पीक कौन सा है? ये अमरकंटक। अमरकंटक किस चीज़ के लिए फेमस है? तो यहाँ से बहुत सारी रिवर्स का ओरिजिन हमें यहाँ पर दिखाई देता है। Okay, Son <clears throat> Son river, Mahanadi river, okay, उसके बाद यहाँ पर नर्मदा रिवर, तो ये Maikal range ये इन इनके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, Maikal range क्या है? Maikal range यहाँ पर ईस्टर्न Satpura range में हमें यहाँ पर दिखाई देती है। इसका हाईएस्ट पीक कौन सा है? अमरकंटक, राइट। तो यहाँ पर उसी के साथ छत्तीसगढ़ में एक और एक छोटे हिल्स हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं, उसी को थोड़े से आगे तरफ आप देखोगे छत्तीसगढ़ के, तो उसका नाम क्या है? Ramgarh hills. Okay, Ramgarh hills. Okay, Gaurlata peak यहाँ पर प्रेजेंट है, गौरलता पीक यहाँ पर ध्यान में रखना है, Ramgarh hills and Gaurlata peak. तो यहाँ पर लगभग हमने Satpura range and Vindhyan range के सराउंडिंग में जितने भी हिल्स हैं यहाँ पर इस एरिया में, उसको तो हमने यहाँ पर देख लिया। ओके, Aravali range देख ली। उसके बाद यहाँ पर जब आप देखोगे तो <clears throat> Gujarat में कुछ इंपॉर्टेंट पीक्स यहाँ पर है, जैसे कि मा, मांडव हिल्स। ओके, मांडव हिल्स किस चीज़ के लिए फेमस है? तो मांडव हिल्स में आपको एक रेडियल ड्रेनेज पैटर्न यहाँ पर दिखाई देता है। ओके, रेडियल ड्रेनेज पैटर्न का एग्जाम्पल हमें यहाँ पर मांडव हिल्स में दिखाई देता है। ओके, उसके बाद गिरनार हिल्स, तो गिरनार हिल्स भी हमें यहाँ पर इस चीज़ के लिए फेमस है क्योंकि यहाँ पर गिर गिर नेशनल फॉरेस्ट तो यहाँ पर आता है। ओके, इस एरिया में पूरा गिरनार हिल्स है, तो यहाँ पर it is the highest region in Gujarat. Okay, इसे ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर इस एरिया को स्टडी करने के बाद हम थोड़ा सा यहाँ पर अभी महाराष्ट्र में देखेंगे। ओके, Kaimur range हो गई, उसके बाद Maikal range हो गई, महादेव हिल्स हो गए, Satpura range, Vindhyan range, Asirgarh hills, Rajpipla hills. अभी हम यहाँ पर <clears throat> अरावली हिल्स भी, हम Aravali range भी हमने देख लिया, रामगढ़ हिल्स भी देख लिए। अभी हम यहाँ पर महाराष्ट्र में बात करेंगे। ओके, इस एरिया में देखेंगे। अब महाराष्ट्र में हमें तो पता है यहाँ पर ये लगभग यहाँ से ही यहाँ पर वेस्टर्न कोस्टल प्लेन शुरू हो जाता है। ये द्वारका आइसलैंड से यहाँ पर इस रीजन में यहाँ पर द्वारका आइसलैंड से, ओके, और यहीं से ये वेस्टर्न कोस्टल प्लेन शुरू हो जाता है, अभी हमने देखा था। ओके, और Western Ghats की शुरुआत हमें यहाँ पर राजपिपला हिल से होते हुए यहाँ पर फिर कन्याकुमारी तक दिखाई देती है, राइट।
तो ये पूरा जो पार्ट है ये वेस्टर्न घाट का ही पार्ट है। ओके, तो इसे ध्यान में रखना है। अभी वेस्टर्न घाट के कुछ एक्सटेंशन हमें यहाँ पर दिखाई देंगे तो उसको हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। तो जैसे कि आसिरगर हिल्स के नीचे हमें यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट हिल दिखाई देते जो है सातमाला हिल्स। ओके, ये सातमाला हिल्स से ही यहाँ पर ये कलसुबाई पीक जो है, ओके, ये इसी हिल्स में आता है। तो ये जो सातमाला हिल्स से ही यहाँ पे यहाँ पर गोदावरी रिवर का ओरिजिन दिखाई देता है। ओके, उसके बाद यहाँ पर इसी जगह पर वेस्टर्न घाट में हमें यहाँ पर हरिश्चंद्र रेंज, ओके, उसके बाद यहाँ पर ये महाबलेश्वर पीक भी यहाँ पर प्रेजेंट है। अब यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट हिल्स है, जैसे कि अजंता रेंज, उसके बाद बालाघाट रेंज एंड हरिश्चंद्र रेंज। अब ये जो तीनों रेंज है ना, ये तीनों रेंज यहाँ पर वेस्टर्न घाट के तीन लिम्स की तरह हम यहाँ पर इसको देखेंगे। ओके, जैसे कि वेस्टर्न घाट के पार्ट है, जैसे यहाँ से ऐसे ही आगे आए हुए तीन लिम्स यहाँ पर हम कंसिडर कर सकते हैं। ओके, और ये यहाँ पर लोकल वाटर शेड का भी काम करते हैं ये तीनों हिल्स। ओके, और यहाँ पर जो <clears throat> इस रीजन का जो सबसे हाईएस्ट पीक है वेस्टर्न घाट का, महाराष्ट्र में कोकण रीजन में, ओके, यहाँ पर इसका नाम है कलसुबाई। ओके, सॉरी मैंने थोड़ा सा गलती कर दी, कलसुबाई ये हरिश्चंद्र रेंज का पार्ट है। ओके, हरिश्चंद्र रेंज इस तरीके से यहाँ तक प्रेजेंट है। ओके, ये यहाँ का जो हाईएस्ट पीक है हरिश्चंद्र रेंज का, तो वो कलसुबाई है। ओके, मैंने सातमाला बोल दिया था, तो इसको कंसिडर करेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पर अजंता रेंज में हमें पता है यहाँ पर अजंता केव्स प्रेजेंट है, गुप्ता पीरियड में बने थे, और ये वाघेरा रिवर के ऊपर प्रेजेंट है। ओके, अजंता केव्स। तो यहाँ पर ये महाराष्ट्र हो गया। ओके, महाराष्ट्र के इंपॉर्टेंट हिल्स हो गए। अब यहाँ पर जो वेस्टर्न घाट के बारे में हम बात करें तो वेस्टर्न घाट के बारे में भी हम ये जानकारी थोड़ी ले लेते हैं। वेस्टर्न घाट जो है, वेस्टर्न घाट यहाँ पर एक्चुअल में फोल्ड माउंटेन्स नहीं है। ओके, वेस्टर्न घाट क्या है, तो वेस्टर्न घाट ये एक ब्लॉक माउंटेन्स का एग्जाम्पल है। ओके, ब्लॉक माउंटेन्स का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर इंडिया एंड अफ्रीका के बीच में यहाँ पर इनको देखा जाता है, और इंडिया एंड अफ्रीका के बीच में जो फॉल्ट वैली फॉर्म हुई थी ब्लॉक माउंटेन्स में, तो उसकी जगह किसने ले ली, तो अरेबियन सी ने ले ली। ओके, तो ये देखिए, तो यहाँ पर जो फॉल्ट वैली है, ओके, जो वेस्टर्न घाट, मतलब हमें पता है ब्लॉक माउंटेन्स क्या होता है, ये आपने पढ़ा होगा फिजिकल Geography में। ओके, तो इसलिए हमने यहाँ पर डिटेल में जाते हैं, लेकिन तो फॉल्ट वैली जो है वहाँ पर अरेबियन सी प्रेजेंट है। ओके, उसके बाद यहाँ पर इसकी जो लेंथ है ये 1600 किलोमीटर है, राइट, नॉर्थ से लेके साउथ तक एक्सटेंड होता है। उसके बाद यहाँ पर जो तापी रिवर की वैली है, ओके, वहाँ से कन्याकुमारी तक ये दिखाई देता है। उसके बाद इसका जो नदर्न सेक्शन है, ओके, वहाँ पर horizontal sheets of lava, okay, इस यहाँ पर देखा जाता है। ओके, जो नदर्न सेक्शन है वहाँ पर, ओके, तो इस एरिया में, क्योंकि यहाँ पर मतलब ये मतलब डेक्कन प्लेटू जो है, यहाँ पर जो लावा <clears throat> लावा से फॉर्म हुआ डेक्कन प्लेटू है, ओके, उसके वजह से यहाँ पर ये horizontal sheets of Deccan lava trappean in trappean like landscapes यहाँ पर दिखाई देते हैं। ओके, और ये पेनिनसुलर रिवर में, ओके, यहाँ पर ये वाटर शेड का काम करता है। तो यहाँ पर जो <clears throat> हमें पता है कि जैसे western coastal plain and eastern coastal plain में हमने देखा था कि वेस्टर्न कोस्टल प्लेन में हमें इस्चुरीज फॉर्म होते हुए दिखाई देती है, ओके, और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन में हमें यहाँ पर डेल्टास फॉर्म होते हुए दिखाई देता है, राइट। अब यहाँ पर जो वेस्टर्न घाट हमने देख लिया, अभी एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये जो लाइन हमें आपको दिख रही है तो एक्चुअली ये 16 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड है। ओके, ये 16 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड क्या है तो आप नोट डाउन कीजिएगा कि 16 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड यहाँ पर वेस्टर्न घाट को दो पार्ट्स में डिवाइड करता है। ओके, एक है नॉर्दर्न सह्याद्री और एक है सदर्न सह्याद्री। ओके, नॉर्दर्न सह्याद्री का जो हाईएस्ट पीक है वो तो कौन सा है, Kalsubai. Okay, and southern Sahyadri का जो हाईएस्ट पीक है वो है डोडाबेट्टा, जो है यहाँ पर नीचे हम यहाँ पर दिखाई देते हैं। ओके, अन्नामलाई हिल्स के यहाँ पर, तो यहाँ पर इसे ध्यान में रखना है। तो <clears throat> अब हम आगे जाएंगे तो यहाँ पर जब हम कर्नाटक में एंट्री लेंगे, ओके, जैसे कि हमने महाराष्ट्र के हिल्स देख लिए, ओके, अभी हम कर्नाटक में जाएंगे तो कर्नाटक में आने के बाद यहाँ पर हमें हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट हिल्स दिखा हो जाते हैं, उनका नाम है बाबा बुदान हिल्स। ओके, यहाँ पर बहुत सारे रिजर्व्स भी दिखाई देते हैं। ओके, बाबा बुदान हिल्स में जैसे कि हाईएस्ट आयरन रिजर्व का जो हाईएस्ट आयरन ओर रिजर्व्स यहाँ पर दिखाई देते हैं कुद्रेमुख। ओके, ये सब बाबा बुदान हिल्स में आते हैं। ओके, यहाँ का एक हाईएस्ट पीक जो है कर्नाटक का, उसका नाम है मुलियानगिरी। ओके, उसे ध्यान में रखना है, मुलियानगिरी। और उसके बाद कुद्रेमुख भी यहाँ का इंपॉर्टेंट पीक है जहाँ पर हाईएस्ट आयरन ओर रिजर्व्स दिखाई देते हैं। उसके बाद अगर नीचे आएंगे हम तो यहाँ पर कर्नाटक, केरला, ओके, तमिलनाडु के बॉर्डर के ऊपर हमें यहाँ पर नीलगिरी हिल्स दिखाई देंगे। ओके, ये जो नीलगिरी हिल्स जो है, तो नीलगिरी हिल्स यहाँ पर it is nothing but the meeting point of Western Ghat and Eastern Ghat. Okay, Eastern Ghat को भी हम यहाँ पर देखेंगे तो, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर ध्यान में लीजिए कि यहाँ पर नीलगिरी हिल्स है जहाँ पर ये Western Ghat and Eastern Ghat का मीटिंग पॉइंट है। ओके, यहाँ का जो हाईएस्ट पीक है नीलगिरी हिल्स का, उसका नाम है डोडाबेट्टा। ओके, जिसकी हाइट है दो हज़ार छः सौ <clears throat> okay two thousand six hundred and thirty seven metre. Okay, यहाँ पर ये जो नीलगिरी हिल्स है, यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट पास हमें दिखाई देता है जिसका नाम है पालघाट पास। ओके, यहाँ पर ये पालघाट पास जो नीलगिरी एंड अन्नामलाई माउंटेन जो है इनको कनेक्ट करता है। Okay, Nilgiri and Annamalai mountains को यहाँ पर कनेक्ट करने का पार्ट करने का कनेक्ट करने का काम जो है पालघाट पास करता है। ओके, तो <clears throat> और ऑल्सो ये कोची एंड चेन्नई को भी कनेक्ट करता है। ओके, इसे ध्यान में रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो पालघाट पास है, ओके, वहीं पर हमें नीलगिरी हिल्स में एक इम्पोर्टेंट लोकेशन है जो कि मतलब टूरिस्ट पॉइंट है जिसका नाम है ऊटी। ओके, ऊटी तो सबका पता होगा।
अब यहाँ पर नीलगिरी हिल्स के बारे में होपफुली आपने नोट डाउन कर लिया होगा। उसके बाद उसके नीचे अभी यहाँ पर ईस्टर्न घाट एंड वेस्टर्न घाट ज्वाइन हो जाते हैं। ओके, इसके बाद वेस्टर्न घाट तो हमें यहाँ पर नीचे की तरफ भी दिखाई देते हैं। ओके, तो जब हम नीचे देखेंगे तो यहाँ पर केरल में आने के बाद हमें यहाँ पर बॉर्डर के ऊपर यहाँ पर अन्नामलाई हिल्स भी दिखाई देते हैं। ओके, तो अन्नामलाई हिल्स जो है, वैसे डोडाबेट्टा जो है ये सेकेंड हाईएस्ट पीक है, ओके, साउथ इंडिया का, इसे ध्यान में रखिएगा। अब फर्स्ट कौन सा है तो यहाँ पर है अन्नाईमुडी। ओके, तो ये अन्नामलाई जो हिल्स है यहाँ पर दिखाई देते हैं। ओके, बॉर्डर के ऊपर। तो अन्नामलाई हिल्स की खासियत यह है कि यहाँ पर अन्नामलाई जो पीक है, ओके, अन्नाईमुडी, तो यहाँ पर ये, अ, साउथ इंडिया का हाईएस्ट पीक है, राइट। 2695 मीटर इसकी जो, अ, ऊंचाई है उतनी है। ओके, और अन्नामुडी से यहाँ पर इंपॉर्टेंट रिवर्स है जिनकी ओरिजिन हमें यहाँ पर दिखाई देती है, जैसे कि Periyar river and Amaravathi river. Okay, Amaravathi river ये, अ, कावेरी रिवर की <clears throat> राइट हैंड ट्रिब्यूटरी है। ओके, इसे ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर नीलगिरी थार भी इस एरिया में हमें यहाँ पर दिखाई देता है। ओके, उसके बाद यहाँ पर एवरग्रीन डिसेडियस फॉरेस्ट प्रेजेंट है। ओके, तो इसे ध्यान में रखिएगा। ओके, यहाँ पर इस हिल से तीन इंपॉर्टेंट रेंज यहाँ पर रेडिएट होते हुए हमें दिखाई देती है, जैसे कि नॉर्थ में अन्नामलाई हिल्स, ओके, इस म-, मतलब ये जो, अ, उसके बाद यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट में पालिनी हिल्स, ओके, और साउथ में कार्डेमम हिल्स। तो यहाँ पर देखिए आप अन्नामलाई हिल्स से लेके यहाँ पर इस साइड में हमें यहाँ पर पालिनी हिल्स दिखाई देती है। ओके, उसके बाद यहाँ पर अन्नामुडी से यहाँ पर अन्नामलाई हिल्स यहाँ पर प्रेजेंट है, और इसके साउथ में हमें यहाँ पर कार्डेमम हिल्स भी दिखाई देते हैं। ओके, तो इसे ध्यान में रखिएगा। तो उसके बाद यहाँ पर अब हम नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर केरल के एकदम सदर्न साइड में भी बॉर्डर के ऊपर हमें यहाँ पर कार्डेमम हिल्स यहाँ पर दिखाई देते हैं। कार्डेमम हिल्स यहाँ पर जो है ये एक्सट्रीम साउथ में हमें दिखाई देंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पर ये, ये भी वेस्टर्न घाट का पार्ट है। ओके, इसे ध्यान में रखने हैं, कार्डेमम हिल्स यहाँ पर वेस्टर्न घाट का पार्ट है। उसके बाद यहाँ पर ये हिल्स भी तमिलनाडु एंड केरला के बॉर्डर पे पाए जाते हैं। यहाँ पर स्पाइसेस का जो खेती है यहाँ पर उसके लिए फेमस है, जैसे कि spices, cardamom, okay, pepper, coffee के लिए यहाँ पर ये फेमस है। यहाँ पर डीप वैलीज पाई जाती है। ओके, यहाँ पर इस ये जो एरिया है इसी it is drained by Periyar, okay, Mallakudi, okay and Pamba, ये सब यहाँ पर वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है, इसे ध्यान में रखिएगा। ये सब यहाँ पर वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है, ये सब यहाँ पर ड्रेनेज का काम करती है। ओके, और एक बहुत ही ओल्डेस्ट जनजाति यहाँ पर दिखाई देती है। ओके, सॉरी एक नहीं, यहाँ पर बहुत सारे ओल्डेस्ट जनजाति हमें हमारे भारत देश की दिखाई देती है। उनके नाम है यहाँ पर मुडुगन, ओके, <clears throat> उरुम्बन, ओके, और उरुलान। ओके, ये सब यहाँ पर एक्चुअली।